सभी को नमस्कार। आज की कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम यूजीसी NTA NET के सेकंड पेपर के योग विषय की आठवीं यूनिट के बारे में जानेंगे। तो योग विषय की जो आठवीं यूनिट है, जिसे Therapeutic Yoga कहा गया है, तो उसके सिलेबस में क्या-क्या दिया हुआ है? उसके सिलेबस में जो है वो योगिक प्रैक्टिसेस हैं, उसमें अलग-अलग बीमारियों के बारे में बताया हुआ है, अलग-अलग सिस्टम्स जो हैं हमारे, जैसे रेस्पिरेटरी सिस्टम है, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम है, एंडोक्राइनल और मेटाबॉलिक सिस्टम है, और जो हमारा रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम है, न्यूरो नर्वस सिस्टम है, जितने भी हमारे सिस्टम्स हैं उनसे रिलेटेड जितने भी डिसऑर्डर्स और डिजीजेस हैं उन सभी के बारे में हम इस यूनिट में बात करेंगे। उनके सिम्टम्स क्या-क्या होते हैं, उनके लक्षण, अ, क्या हैं, उनके कारण क्या-क्या हैं और उनके पैथोजेनेसिस किस तरीके से हैं, क्या-क्या, अ, फैक्टर्स उनमें ट्रिगर्स करते हैं और क्या उनके लिए, अ, योगाभ्यास हो सकता है। तो इस सभी के बारे में हम चर्चा करेंगे। उससे पहले हम जान लेते हैं कि जो योगिक प्रैक्टिसेस हैं वो किस प्रकार से किसी भी बीमारी या किसी भी डिसऑर्डर में हेल्पफुल होते हैं। तो जो योगिक प्रैक्टिसेस हैं इसमें क्या-क्या आएगा? इसमें management of the disease through suitable yogic practices है, जैसे, अ, योगिक डाइट है, सबसे पहले आहार को रखा गया है, फिर उसके बाद में यम और नियम है, फिर षटकर्म आते हैं, षटकर्म जिन्हें क्लिनजिंग टेक्निक्स भी कहा जाता है, फिर आसन आते हैं, आसन में सुटेबल आसन अकॉर्डिंग टू द डिजीज, अ, वो बताए जाते हैं। पेशेंट्स को क्या बीमारी है उसके हिसाब से उसको सारी चीजों का टेबल बनाकर दिया जाता है कि कौन से आसन, कौन से प्राणायाम, कौन से मेडिटेशन का अभ्यास उन्हें स्पेसिफिक डिजीज या फिर डिसऑर्डर में करना चाहिए और इन योगिक प्रैक्टिसेस के माध्यम से किस प्रकार वो अपनी लाइफस्टाइल में चेंजेस कर सकते हैं। ठीक है, तो आज की कक्षा में जो है, आज की कक्षा में हमें रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स के बारे में जानना है। तो रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स में जैसे एलर्जिक राइनाइटिस एंड साइनसाइटिस है, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस है और ब्रोंकियल अस्थमा है। तो इनके बारे में हम जानेंगे। इन जो disorders of the respiratory system है इसमें तीन हैं, हमने बताया आपको, bronchial asthma, allergic rhinitis and sinusitis, chronic bronchitis. तो सबसे पहले हमें जानना है ब्रोंकियल अस्थमा के बारे में। अस्थमा है क्या और इसमें कौन-कौन से ट्रिगर फैक्टर्स होते हैं, क्या इसके कॉजेस होते हैं, क्या इसके सिम्टम्स होते हैं, कैसे इसके पेशेंट्स को पहचाना जा सकता है कि उसे अस्थमा है या नहीं, और किस प्रकार से इसके डायग्नोशन कर सकते हैं, और क्या-क्या प्रिवेंशंस लेने चाहिए और क्या योगिक प्रैक्टिसेस इसमें लागू होती हैं, इसके पेशेंट्स को कौन-कौन से योगाभ्यास करने चाहिए और कौन से नहीं।
डाइटरी मैनेजमेंट के विषय में भी बताएँगे। तो अस्थमा क्या है उसे जानने से पहले हमें ये जानना इम्पोर्टेंट है कि अस्थमा जो है वो रेस्पिरेटरी सिस्टम की बीमारी है, जो कि लंग्स की डिजीज है, एक क्रॉनिक लंग्स डिजीज है। तो पहले हमें ये पता होना चाहिए कि अस्थमा में इफेक्ट क्या होता है और जो ऑर्गन इफेक्ट हो रहा है वो कौन से सिस्टम में है और कहाँ पर है। तो जो अस्थमा है, जैसे हमने अभी बताया आपको कि वो रेस्पिरेटरी सिस्टम की डिजीज है, तो रेस्पिरेटरी सिस्टम में जो ऑर्गन्स हैं वो नेजल कैविटी से स्टार्ट होते हैं और डायफ्राम पे आके समाप्त होते हैं। तो नेजल कैविटी नाक की गुहा से यहाँ से स्टार्ट होती है, फिर इसके बाद में फेरिंग्स आते हैं, फिर लैरिंग्स आते हैं, फिर इसके बाद में ट्रैकिया आता है जो विंड पाइप जिसे कहते हैं, इसके बाद में लंग्स आते हैं जिनकी संख्या दो होती है, जो लेफ्ट और राइट दोनों पोर्शंस में होते हैं। इसके बाद में ब्रोंकाइज आते हैं, फिर ब्रोंक्योल्स आते हैं और एल्विलो एल्वोलोइस आती हैं। ठीक है, तो सबसे अंत में जो आता है वो डायफ्राम आता है। डायफ्राम क्या है? डायफ्राम है जो उदर गुहा को और वक्ष गुहा को सेपरेट करता है। ठीक है, वो डायफ्राम एक मांसपेशी है, तो वो जो ऊपर की जो चेस्ट रीजन है और नीचे जो एब्डोमेन रीजन है, इन दोनों को सेपरेट करने का काम डायफ्राम करता है। तो जो अस्थमा जो प्रॉब्लम है, अस्थमा जो डिसऑर्डर है रेस्पिरेटरी सिस्टम का, वो मोस्ट ऑफ द जाकर के एल्वोलाइज में और ब्रोंकाई रीजन को, जो ये विंड पाइप है, जो एयरवेज हैं जिनके माध्यम से लंग्स में एयर पहुँचती है, इनहेलेशन और एक्सहेलेशन का स्टोर्ड का काम होता है, वो इसमें अफेक्ट होते हैं, उनका उनमें ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है, एयर जो है पूरी तरीके से वहाँ पे नहीं पहुँच पाती है, काफी नैरो हो जाते हैं वो। तो अस्थमा है क्या? अस्थमा जो है क्रॉनिक लंग डिजीज है, ये बहुत ही गंभीर फेफड़ों की बीमारी है, जिसमें क्या होता है, जो वायु का जो फ्लो है, जो एयर फ्लो है वो ऑब्स्ट्रक्ट हो जाता है, वो अवरुद्ध हो जाता है। जो ये ऑब्स्ट्रक्शन होता है वो किस प्रकार का होता है, वो रिवर्सिबल होता है। ठीक है, इसमें क्या क्या होता है, इसमें कुछ कठिनाइयाँ सम्मिलित होती हैं सांस लेने में। जैसे इसमें क्या होता है, इन्फ्लेमेशन बढ़ जाता है एयरवेज में, एयरवेज में इन्फ्लेमेशन बढ़ जाता है, जिससे स्वेलिंग भी आ जाती है। ये जो एयरवेज आपको दिख रहे हैं यहाँ पे डायग्राम में, इसमें म्यूकस जो है, एयरवेज में म्यूकस भी बढ़ जाता है, म्यूकस आ जाता है, जिससे इनका नैरोनेस इंक्रीज हो जाता है। और tightening of muscles around the airways, जो इन एयरवे जो इन एयरवेज के सराउंडेड की जो मसल्स हैं वो सभी क्या होती हैं, वो टाइट हो जाती हैं। इसी वजह से क्या है, obstruction of the air flow create हो जाता है। ठीक है, इसमें क्या है, यहाँ डायग्राम के माध्यम से आप देख सकते हैं कि जो नॉर्मल ब्रोंकियोल रीजन है वो किस प्रकार से है, ये जो पाइप है, ये जो ए, जो एयरवे पाइप है, जो विंड पाइप है, ये अभी नॉर्मल में तो हेल्दी में तो आपको ठीक दिख रहा है, लेकिन वहीं क्या है एस्थमेटिक ब्रोंकाइल जो है ये इन्फ्लेम्ड है, ठीक है। ये रेड रेडनेस और पिंकनेस आपको दिख रही है, ये क्यों है? क्योंकि इस ये इन्फ्लेम्ड हो चुका है, ये एस्थमेटिक ब्रोंकाइल है, ठीक है। तो that is the difference between the normal bronchiole and asthmatic bronchiole. फिर इसमें हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ एस्थमा। तो एस्थमा जो है उसके कितने टाइप्स हैं, तो there are several types of the asthma, इसके विभिन्न प्रकार हैं। जैसे पहला जो है वो एक्सट्रिंसिक एस्थमा है, जिसे एलर्जिक एस्थमा भी कहा जाता है। जैसे बहुत से व्यक्ति पालतू जानवरों को पालते हैं, जो पेट डॉग्स या फिर पेट कैट्स रखते हैं, तो उनके रख उनसे जो एलर्जी क्रिएट होती है, वो जैसे वो छींकते हैं, खांसते हैं, कफ होता है उनको, वीजिंग होता है, तो पेट डॉग्स के, पेट कैट्स के छींकने या खांसने से जो उनके जो कीटाणु होते हैं, जो वायरसेस होते हैं, वो अंदर की तरफ को जाते हैं, वह मानव के लंग्स में वो एंटर करते हैं और उसके बाद में जो क्रिएशन होता है अस्थमा का, वो एक्सट्रिंसिक अस्थमा की कैटेगरी में आ जाता है, एलर्जी क्रिएट करने वाला अस्थमा अर्थात एक्सट्रिंसिक अस्थमा। फिर सेकंड नंबर पे आता है इंट्रिंसिक अस्थमा, जो नॉन एलर्जिक अस्थमा है, जो बिना किसी एलर्जी के प्रभाव के उत्पन्न होता है, उसे इंट्रिंसिक अस्थमा कहा जाता है। फिर इसके बाद आता है मिक्स्ड अस्थमा। मिक्स्ड जैसा कि इसके नाम से ही मिला जुला अस्थमा, अर्थात जिसमें एक्सट्रिंसिक और इंट्रिंसिक, एलर्जिक और नॉन एलर्जिक दोनों की ही सिम्टम्स इक्वल क्वांटिटी में होते हैं, बराबर मात्रा में होते हैं दोनों के लक्षण, वो मिक्स्ड अस्थमा की कैटेगरी में आता है। फिर उसके बाद आता है ऑक्यूपेशनल अस्थमा। जो ऑक्यूपेशनल अस्थमा है उसे प्रोफेशनल अस्थमा भी कहा जाता है, अर्थात व्यावसायिक अस्थमा, जिसमें क्या होता है, जैसे फैक्ट्री वगैरह में काम करने वाले जो व्यक्ति होते हैं उनको होने वाला जो अस्थमा होता है वो ऑक्यूपेशनल अस्थमा की कैटेगरी में आता है। इसके बाद आता है ड्रग इंड्यूस्ड अस्थमा, अर्थात किसी भी प्रकार की दवाई या किसी भी प्रकार का ऐसा कोई ड्रग जिसका ओवर इनटेक होने की वजह से जो अस्थमा इंड्यूस्ड हुआ हो वो ड्रग इंड्यूस्ड अस्थमा होता है। जैसे एस्पिरिन या फिर कोकीन वगैरह, इन सब की ओवर इनटेक की वजह से जो क्रिएट होता है, इंड्यूस्ड होता है, वो अस्थमा ड्रग इंड्यूस्ड अस्थमा की कैटेगरी में आता है। उसके बाद आता है एक्सरसाइज इंड्यूस्ड अस्थमा। तो जो एक्सरसाइज इंड्यूस्ड अस्थमा है ये मोस्ट ऑफ द उन एथलीट्स को होता है जिनमें ऑलरेडी सिम्टम्स होते हैं, कुछ सिम्टम्स होते हैं अस्थमा के, और उसके बावजूद भी वो ओवर एक्सलेशन करते हैं ब्रीदिंग का ड्यूरिंग देयर एक्सरसाइज पीरियड। तो ये मोस्ट ऑफ द एथलीट्स को होता है, एक्सरसाइज से ये क्रिएट होता है, इंड्यूस्ड होता है, इसीलिए इसे एक्सरसाइज इंड्यूस्ड अस्थमा कहा जाता है। फिर इसके बाद में आता है very common type of asthma which is specially found on childrens, that is called cough variant asthma.
ये क्या है, खांसी से उत्पन्न जो होता है, कंटिन्यू जब खांसी जो रहती है, कंटिन्यू बनी रहती है लंबे समय तक, तो उससे उत्पन्न होने वाले अस्थमा को जो है कफ वेरिएंट अस्थमा कहा गया है। ये बहुत ही कॉमन है, नियर अबाउट सिक्सटी परसेंट पाया जाता है और ये चिल्ड्रंस में स्पेशली मिलता है। ठीक है, इसके बाद क्या है, इसके बाद हमें जानना है सिम्टम्स ऑफ अस्थमा। तो सिम्टम्स ऑफ अस्थमा में क्या है, हम किस प्रकार से पहचानेंगे अस्थमेटिक पेशेंट्स को कि उनमें क्या-क्या लक्षण प्रतीत होते हैं। तो उनमें कफिंग होता है, खांसी होती है कंटिन्यू, वीजिंग होता है, विस्लिंग साउंड होता है, उनके गले में जो है घरघराहट होती है, जब वो सांस लेते हैं या फिर सांस छोड़ते हैं तो स स की साउंड होती है, विस्लिंग जैसे सीटी बजती है ना, ऐसी साउंड होती रहती है उनकी सांस में। शॉर्टनेस ऑफ ब्रीद होता है उनकी, क्यों? क्योंकि उनकी जो ब्रीदिंग, ब्रीद जो उनकी श्वास जो है उसकी जो गति है और उसकी जो अवधि है वो धीमी हो जाती है, अवधि कम हो जाती है, गति धीमी हो जाती है। तो ये क्यों होता है? क्योंकि ऑलरेडी देयर, uh, स्ट्रेस, उनका जो स्ट्रेस लेवल है वो इंक्रीज हो जाता है, इसी वजह से क्या है उनको छाती पे टाइटनेस लगने लगता है, चेस्ट जो है टाइट फील होने लगता है, उनको कंटिन्यू स्नीजेस, छींक आती रहती हैं और उन, उनकी नाक बहने लगती है पेशेंट्स की, इसमें जो सिम्टम्स हैं। और आँखें जो हैं उनमें खुजली जैसा होने लगता है और वो इन्फ्लेम्ड हो जाती हैं, उनमें स्वेलिंग भी आ जाती है और रेडनेस भी बनी रहती है। तो ये कुछ सिम्टम्स है अस्थमा के। अब हमें जानना है कि अस्थमा जो डिसऑर्डर है उसके कॉजेस क्या हैं और उसके पैथोजेनेसिस क्या-क्या हैं, उसमें क्या-क्या फैक्टर्स काम करते हैं। ठीक है, तो क्या पैथोजेंस हैं, तो इसमें देखिए जो ब्रोंकियल अस्थमा जो है वो ब्रोंकियल इन्फ्लेमेशन है। तो इसमें क्या है, ये क्यों होता है, इसमें बहुत सारे फैक्टर्स काम करते हैं, जैसे एनवायरमेंटल फैक्टर्स काम करते हैं और जेनेटिक फैक्टर्स काम करते हैं। तो एनवायरमेंटल फैक्टर्स में क्या-क्या आ जाता है कि कैसे माहौल में वो व्यक्ति रहता है, उसके यहाँ एयर पॉल्यूशन, एयर का जो इंडेक्स है, एयर क्वालिटी इंडेक्स है, वो कितने, उसका कितना रेशियो है, कितने प्रतिशत तक वो गुड क्वालिटी है एयर की और कितने प्रतिशत तक बैड क्वालिटी में वो रहता है, या फिर एयर पॉल्यूशन किस प्रकार का है। तो ये सभी पॉल्यूटेंट वहाँ पे मेजर करते हैं। और जेनेटिक फैक्टर्स भी कुछ होते हैं, जेनेटिक फैक्टर्स में ये मायने रखता है, जैसे कुछ हेरिडरी, हेरिडेटरी फैक्टर्स होते हैं, उनमें जैसे पेरेंट्स, जेनेटिक मीन्स जो पेरेंट्स टू चाइल्ड जो ट्रांसफर जो होते हैं जीन्स, जो क्रोमोसोम्स से जो आते हैं, जो जीन्स से जो प्रॉब्लम्स आती हैं, उन्हें जेनेटिक फैक्टर्स से क्रिएटिंग डिसऑर्डर्स कहा जाता है। तो ये ब्रोंकियल इन्फ्लेमेशन जो है ये जेनेटिक फैक्टर्स से भी क्रिएट होता है, एनवायरमेंटल फैक्टर्स से भी क्रिएट होता है। और जब ये क्रिएट हो जाता है तो इसमें क्या होता है, जो ब्रोंकियल रीजन जो है उसमें हाइपर एक्टिविटी स्टार्ट हो जाती है और उसमें बहुत सारे ट्रिगर फैक्टर्स भी होते हैं जिसका, जिनके बहुत ही दुष्परिणाम देखने को मिलते हैं। उसमें सूजन आ जाती है पूरे ब्रोंकियल रीजन में, ब्रोंको कंस्ट्रक्शन होने लगता है उसमें टूट फूट होने लगती है और जो म्यूकस का जो प्रोडक्शन है, जो श्लेष्मा का जो उत्पादन है, वो इंक्रीज हो जाता है। इसी की वजह से क्या होता है, इसकी वजह से ही जो एयरवेज हैं वो ऑब्स्ट्रक्ट हो जाते हैं, वो नैरो हो जाते हैं, वो छोटे हो जाते हैं। वो जो पाइप जो होता है, नलियाँ जो होती हैं, वो उतनी नहीं रह पाती हैं जितनी कि एक स्वस्थ व्यक्ति में होती हैं, वो पूरी तरीके से इन्फ्लेम्ड हो जाती हैं और ये सारे फैक्टर्स को ट्रिगर करके वो यहाँ पे आके क्या होती हैं, पूरी तरीके से नैरो हो जाती हैं, जिस वजह से क्या होता है, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, चेस्ट में टाइटनेस होती है, छींक आती रहती है, इन्फ्लेम्ड आईज हो जाती हैं। तो ये सभी क्या है, सिम्टम्स तब उभरते हैं क्योंकि ये पैथोजेंस और ये ट्रिगर्स जो हैं, ये कॉजेस पीछे से काम कर रहे होते हैं। तो सिम्टम्स के बारे में हम पहले ही आपको बता चुके हैं कि वहां पे कफ, वीजिंग, ब्रीथलेसनेस और chest tightness already there in the patient of asthma. फिर यहाँ पे क्या है, कुछ ट्रिगर ट्रिगर्स करते हैं अस्थमा को, वो ट्रिगर पॉइंट्स क्या हैं? जैसे देखिए मैंने पहले ही आपको बताया एक डायग्राम के माध्यम से कि नॉर्मल ब्रोंकाई कुछ इस प्रकार के होते हैं ब्रोंकियोल्स, और जो एस्थमेटिक ब्रोंकियोल्स हैं वो इन्फ्लेम्ड होकर के इस पर, इस तरीके के हो जाते हैं। जो नॉर्मल है वो क्लियर है और उसमें एयर इजीली जा सकती है, लेकिन जो इन्फ्लेम्ड है उसने अपना छोटा सा मुंह बना लिया है, पूरा तरीके से वो लगभग लगभग बंद हो चुका है। तो इसीलिए क्या है, सांस जब इनहेलेशन और एक्सहेलेशन होता है तो घरघराहट होती है। और जो अस्थमा के पेशेंट्स हैं इसीलिए उनको इनहेलर की नीड होती है, क्योंकि वो नाक से पूरी तरीके से इनहेल और एक्सहेल नहीं कर पाते हैं। फिर जो ब्रोंकियल अस्थमा के ट्रिगर्स हैं वो क्या-क्या हैं, जैसे टोबैको स्मोक है, ये इस वजह से भी ट्रिगर्स, इसी, इस वजह से भी ये इंड्यूस्ड होता है, ज्यादा बढ़ता है, क्योंकि जो लोग तंबाकू का सेवन करते हैं। कुछ इन्फेक्शंस होते हैं जैसे कोल्ड हुआ, फ्लू हुआ या न्यूमोनिया, ये भी ब्रोंकियल अस्थमा को क्रिएट करने में हेल्प करते हैं, ये भी उसके क्रिएट के कारण बन सकते हैं। फिर कुछ एलर्जेंस होते हैं, जैसे कुछ लोगों को फूड स्पेसिफिक फूड से एलर्जी होती है, कुछ पॉलन से एलर्जी होती है, डस्ट हो गई, किसी, किसी किसी को धूल से, रेत के कणों से, इन सब से एलर्जी होती है। कुछ लोगों को पेट डेंडर से एलर्जी होती है, जैसे मैंने बताया शुरुआत में ही कि पेट डॉग्स और पेट कैट्स से बहुत से लोगों को एलर्जी होती है और बहुत से लोग उन्हें पाल लेते हैं इजीली। तो ये सभी क्या है, it all depend on their respiratory system organs. Okay, तो फिर इसमें और भी कुछ ट्रिगर पॉइंट्स हैं, जैसे एयर पॉल्यूशन और टॉक्सिन्स, उनके ये सभी एनवायरमेंटल फैक्टर्स में आ जाते हैं। फिर वेदर बहुत ही मायने रखता है, क्योंकि अस्थमा जो है also a kind of seasonable disorder, ये जैसे विंटर सीजन में ज्यादा ही इंड्यूस्ड हो जाता है, तो वेदर इसमें वेदर के चेंजेस और टेम्परेचर में जो चेंजेस होते हैं वो काफी ट्रिगर करता है अस्थमा को। कुछ ड्रग्स होते हैं जो एस्पिरिन वगैरह होते हैं, बीटा ब्लॉकर्स होते हैं, ये सभी भी इसमें इसके कारण बनते हैं अस्थमा को इंड्यूस करने के। कुछ फूड एडिटिव्स होती हैं। इमोशनल स्ट्रेस तो होता ही है, इमोशनल क्योंकि if there are patients are already stressful by their emotions and कुछ ऐसा ट्रॉमा हुआ है तो क्या है उनका एंजाइटी लेवल बढ़ जाएगा और स्ट्रेस अगर बढ़ गया तो फिर उन्हें क्या होगा, उनको ब्रीथ लेसनेस की प्रॉब्लम होगी और शॉर्ट uh, उनको चेस्ट टाइटनेस की प्रॉब्लम भी होगी। तो इससे क्या है, अस्थमा और ज्यादा ट्रिगर होगा। ये सभी ट्रिगर पॉइंट्स हैं अस्थमा के। स्मोकिंग जो है वो भी अस्थमा को बढ़ाता है, परफ्यूम्स भी और स्प्रेज भी। क्यों? क्योंकि ये सुगंध की चीजें हैं, सुगंध या दुर्गंध जो भी है, स्मेल का काम किसका है, घ्राणेंद्रिय जो है वो जो है वो नाक है, तो का ऑर्गन है, तो इसीलिए क्या है ये सीधे सीधे रेस्पिरेटरी सिस्टम के ऑर्गन्स को इफेक्ट करते हैं। एसिड रिफ्लेक्स भी उसमें आता है। बहुत सारी चीजें हैं जैसे गैसेस है, फ्यूम्स है, वेपर्स हैं, और ये माइक्रोस्कोपिक ड्रॉपिंग्स जितने भी ये सब डस्ट हैं ये सभी इसमें मैटर करते हैं। ठीक है, तो ये सारे ब्रोंकियल अस्थमा के ट्रिगर्स हैं। इसमें और भी ट्रिगर्स हैं जिनसे स्वेलिंग आ जाती है, इन्फ्लेमेशन, जैसे टोबैको ज्यादा ले लिया अस्थमा के पेशेंट ने, या फिर स्मोक कर लिया है, या परफ्यूम वगैरह स्प्रे वगैरह ज्यादा यूज किया है, तो उसकी वजह से क्या है एडिमा हो जाता है, उनकी म्यूकस मेम्ब्रेन्स में इन्फ्लेमेशन हो जाता है। एडिमा क्या है, स्वेलिंग है। ठीक है, फिर एक्यूमुलेशन हो जाता है, जो संचय है उनके म्यूकस ग्लैंड्स जो हैं, उनकी श्लेष्मा ग्रंथियां हैं, वो काफी, उनका सीक्रेशन जो है वो काफी टेनेशियस हो जाता है। और जो उनकी ब्रोंकाई और ब्रोंकियोल रीजन की जो स्मूथ मसल्स हैं उनमें क्या होता है, स्पेज्म क्रिएट हो जाता है। ठीक है, फिर यहाँ पे जो ब्रोंकियोल है उसकी जो क्षमता है, जो कैलिबर है उसका, वो काफी घट जाता है। क्यों? क्योंकि यदि अस्थमा के पेशेंट्स में ये ट्रिगर्स बने रहते हैं कि कंटिन्यू स्मोकिंग, कंटिन्यू कोकेन या फिर ऐसे एस्पिरिन ड्रग्स लेने का, कुछ मेडिकेशंस लेने का, तो क्या होता है उससे ये सारी चीजें, ये सारे ट्रिगर पॉइंट्स उभर कर आते हैं। फिर what you can do if you have asthma, आप क्या कर सकते हैं यदि आपको अस्थमा है तो। First of all you have to identify and minimize contact with your asthma triggers. सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको पहचानना है और कम से कम करना है अपने अस्थमा ट्रिगर्स को। जैसे मैंने अभी बताया, स्मोकिंग है, परफ्यूम्स है, स्प्रेज हैं, गैसेज हैं और कुछ सम मेडिकेशंस हैं, एस्प्रिन वगैरह हैं, तो इनका आपको मिनिमाइज करना है यदि आपको अस्थमा के सिम्टम्स आप में दिखते हैं तो। फिर secondly you have to understand and take asthma medications as prescribed. आपको केवल वही मेडिकेशंस uh, लेनी है जो आपको डॉक्टर द्वारा प्रेस्क्राइब की गई हैं। Recognise early signs that your asthma is getting.